नमस्कार, Asia News India में आपका स्वागत है। मैं प्रिया आपके साथ।
खुफिया एजेंसियों की रिपोर्ट और एनआईए की जांच में यह सामने आया है कि पाकिस्तान अपने नापाक मंसूबों को अंजाम देने के लिए आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा के जरिए नाबालिगों को हथियार बना रहा है। खुफिया एजेंसियों को इनपुट मिला है कि लश्कर ए तैयबा पाकिस्तान के अपने ठिकानों पर 12 से 16 साल के किशोरों को आतंकी प्रशिक्षण दे रहा है। इनको हथियार चलाने से लेकर बम बनाने तक की ट्रेनिंग दी जा रही है। इनका इस्तेमाल भारत के खिलाफ आतंकियों को हथियार और अन्य लॉजिस्टिक सपोर्ट के लिए किया जा रहा है। किशोरों पर पुलिस या अन्य सुरक्षा एजेंसियों को शक नहीं होता है, इसलिए भी उनका इस्तेमाल किया जा रहा है। खुफिया एजेंसियों ने इस बारे में जम्मू कश्मीर की सुरक्षा एजेंसियों को अलर्ट किया है। सूत्रों के अनुसार आतंकी संगठन लश्कर ए तैयबा के हैंडलर साजिद जट उर्फ सैफुल्ला, अबू कताल उर्फ कताल सिंधी और मोहम्मद कासिम भारत के खिलाफ अपने पाकिस्तानी एजेंडे के तहत खतरनाक साजिश रच रहे हैं। इस साजिश के तहत कश्मीर घाटी के गरीब परिवारों के 12 से 16 साल तक के किशोरों को पैसों का लालच देकर न केवल अपने साथ जोड़ा बल्कि उन्हें कश्मीर से सीमा पार कराकर पाकिस्तान ले गए। इन बच्चों के मन में धर्म के नाम पर जहर का बीज बोया जा रहा है। उन्हें न केवल हथियार चलाना बल्कि घातक बम बनाने की भी ट्रेनिंग दी जा रही है। लश्कर ए तैयबा किशोरों का इस्तेमाल जम्मू कश्मीर में आतंकी घटनाओं और टारगेट किलिंग की साजिश के लिए करना चाहता है। इनसे हथियार पहुंचाने और वारदात के बाद आतंकियों को लॉजिस्टिक सपोर्ट देने के लिए भी किया जा रहा है।
इसी के साथ बने रहिए Asia News India के साथ। धन्यवाद।